Hello students, welcome to Gangs of Toppers. प्यारे बच्चों, आज हम लोग इम्पोर्ट, एक इंपॉर्टेंट प्रोग्राम डिस्कस करेंगे जो कि हम लोग का selling price, cost price, profit loss के ऊपर रहेगा। ठीक है बच्चों, तो बस मैं हमेशा समझाना चाहता हूँ बच्चों, लॉजिक आपका कैसा डेवलप होगा जब आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका मैथमेटिकल अच्छा हो तभी हो पाता है। ठीक है बच्चों, तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सेशन को स्टार्ट करने से पहले पता है आपको कि हमारा टेलीग्राम चैनल हो गया, व्हाट्सअप चैनल हो गया, as well as the YouTube channel, ये तीनों को आपको क्या करना, फॉलो करना था कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, updated videos on the topic of Java, mathematics and the physics you will get. Okay now, तो बच्चों लेट्स बिगिन द सेशन। देखिए क्वेश्चन एग्जाम में क्या आया था, एग्जाम में ये क्वेश्चन था कि आप shopkeeper that is two calculator of the same, means यहाँ पे बात हो रही है कि यहाँ पे क्या हो जा रहा है बच्चों, एक सेकेंड, ओके नाउ देखिए यहाँ पे सिंपल से बात हो रहा है कि बच्चों यहाँ पे बोला जा रहा है कि दो कैलकुलेटर है, ठीक है, और यहाँ पे शॉपकीपर जो है थोड़ा ना समझ है, क्या क्या थोड़ा सा ना समझ है, ये क्या किया है, सेल कर दिया, सेल किया, दोनों कैलकुलेटर सेल किया for the same price, for the same price, ठीक है। He earn twenty percentage on one and suffers twenty percentage on the other. Means देखिए, once again read the question, a shopkeeper sells two calculator for the same price, he earn twenty percentage on the profit and suffers twenty percentage. अब आपको क्या करना है, write a program in Java to find total cost price. Total cost price means the cost price of the first calculator as well as the cost price of the second calculator. Okay, ये दोनों को आपको क्या करना है, ऐड करना है। And what is the total cost price, ठीक है, by taking the selling price as input. देखिए टेकिंग द सेलिंग प्राइस, यहाँ पे अगर सेलिंग प्राइस है तो दोनों कैलकुलेटर का सेलिंग प्राइस तो सेम है। अब ध्यान से देखिएगा बच्चों, यहाँ पे बोल सकते हैं कि एक कैलकुलेटर हमारा जो केशियो का है, एक कैलकुलेटर हमारा केशियो का है और एक कैलकुलेटर हमारा मान लेते हैं इंडेक्स का है, ठीक है, ये दो कंपनी है। तो यहाँ पे दोनों कल-, दोनों कंपनी का कैलकुलेटर था, दोनों का ये क्या किया शॉपकीपर गलती से दोनों का सेलिंग प्राइस सेम रखा और सेम में बेच दिया बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए केशियो तो महंगा होता है और इंडेक्स तो थोड़ा सस्ता होता है, डिपेंडिंग ऑन दिस थिंग। तो केशियो का जो कॉस्ट ओरिजिनल जो सीपी होगा, जो ये शॉपकीपर कहीं और से लिया होगा होलसेलर से, और यहाँ पे इंडेक्स का जो सीपी होगा वो तो अलग होगा। अब ध्यान से समझ सकते हैं ना, बस ये लॉजिक को आपको अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। तो देखिए अब आपको पता होगा बच्चों कि आपको क्या पता होगा बच्चे कि हम लोग कैसे निकालते हैं जब हमारे पास, देखिए दो कॉन्सेप्ट होना चाहिए आपको, सेलिंग प्राइस आपको पता है, सेलिंग प्राइस पता है एंड प्रॉफिट परसेंटेज आपको पता है, ठीक है। तो we already know the formula that is CP कैसे निकालते हैं, सीपी इज इक्वल टू हो जाएगा hundred divided by hundred plus profit percentage, ठीक है बच्चों, और इंटू क्या हो जाएगा, इंटू हमारा सिंपल से कर देंगे हंड्रेड, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट था।
सिमिलरली अगर एसपी दिया हो बच्चों और आपको यहाँ पे लॉस परसेंटेज मालूम है तो यहाँ से अगेन हम लोग यहाँ पे सीपी निकाल सकते हैं। और ये जो प्रॉफिट की जगह हो जाएगा वहाँ पर माइनस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो हंड्रेड माइनस कितना हो जाएगा बच्चों, लॉस परसेंटेज है, और यहाँ पे इंटू हो जाएगा डेट इज हंड्रेड। तो बस ये तो को कॉन्सेप्ट होगा तो हम लोग यहाँ पे डेट इज कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं केएसयू का इंडेक्स का। बस हम लोग यहाँ पे एक सैंपल इनपुट लेते हैं बच्चों, सैंपल अगर इनपुट लेंगे तो हम लोग यहाँ पे पूरा कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा, ठीक है। लेते हैं, देखिए एग्जाम्पल के लिए बता रहे हैं यहाँ पे, सिंपल सा एग्जाम्पल क्या होगा बच्चों, देखिए मान लेते हैं कि हमारा जो सेलिंग प्राइस था सपोज एग्जांपल के लिए वो हम मान लेते हैं चौबीस सौ है, ठीक है, सबसे बेस्ट रहेगा। तो आप यहाँ पे C P, C P one निकाल लीजिएगा, तो C P one is equal to क्या होगा, हंड्रेड, लॉस परसेंटेज यहाँ पे गेन परसेंटेज ट्वेंटी परसेंट दिया हुआ है, तो प्रॉफिट हमारा कितना दिया हुआ बच्चों, ट्वेंटी परसेंटेज दिया हुआ है ना। तो यहाँ से सी पी वन निकाल देंगे, that is hundred divide by कितना हो जाएगा, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट कितना होता है, एक सौ बीस होता है, इंटू हंड्रेड कर देंगे बच्चों। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ पे कितना बारह सौ होगा ना, क्या कि हमारा सेलिंग प्राइस कितना चौबीस सौ है, तो चौबीस सौ होगा, कितना होगा बच्चों, चौबीस सौ। यहाँ पे क्या होगा, देखिए ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया ना, और यहाँ से बारह दूनी कितना चौबीस सौ, मीन्स यहाँ पे कॉस्ट प्राइस जो निकलेगा वो हमारा कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे दो से कट जाएगा, कितना से दो से कट जाएगा, ठीक है। तो दो से कट गया तो कितना हो जाएगा, दो हज़ार हो जाएगा, this is the cost price, ठीक है। तो एक कैलकुलेटर का दाम जो था हमारा कि इंडेक्स का मान लेते हैं, किसी का ही मान लेते हैं, उसका हमारा जो कॉस्ट प्राइस था वो दो हज़ार था, बेचा वो कितना में चौबीस सौ में बेचा। तो पहला सीपी हमारा कितना निकल गया बच्चों, चौबीस सौ निकला, तो मीन्स दो हज़ार निकल गया, ठीक है। और हमारा सेलिंग प्राइस कितना कंसिडर किए, चौबीस सौ कंसिडर किए दोनों के लिए। तो हम लोग पहला केस का निकालने हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, दूसरा केस का निकालेंगे, क्या करेंगे बच्चों, दूसरा केस का निकालेंगे। देखिए अब यहाँ पे जो हमारा लॉस परसेंटेज निकालना पड़ेगा ना बच्चों, तो लॉस परसेंटेज कैसे निकालेंगे, देखिए लॉस परसेंटेज हमारा ट्वेंटी परसेंटेज दिया हुआ, तो सी पी इजकल कितना होगा, hundred divided by hundred minus loss कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, अस्सी इंटू चौबीस हो जाएगा बच्चों। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे काटेंगे तो तीन हज़ार होगा, कितना आठ से चौबीस होता है ना, means what is the cost price here बच्चों, तीन हज़ार हो जाएगा। तो यहाँ पे जो सी पी टू हो जाएगा वो कितना होगा, तीन हज़ार हो जाएगा। अब टोटल निकालना है तो दो हज़ार प्लस तीन हज़ार कितना होता है बच्चों, पाँच हज़ार हो गया। तो देखिए पाँच हज़ार आप क्या क्या हो गया यहाँ पे टोटल कॉस्ट प्राइस हुआ। ये बेच कितना में रहा है, इसको अगर दोनों का टोटल नेट सेलिंग प्राइस अगर निकालेंगे तो अड़तालीस सौ में ये क्या क्या बेच दिया, लिया कितना था, पाँच हज़ार में लिया था, बेच कितना में रहा, अड़तालीस सौ में बेच रहा है। तो what is the loss here, loss हम लोग निकाल सकते हैं, लॉस is equal to हो जाएगा हमारा दो सौ रुपये का इसका लॉस हो गया, ठीक है। बस ये अंडरस्टैंडिंग आपको समझ में आ गया ना बच्चों। तो हम लोग क्या करने हैं, आप यहाँ पे प्रोग्राम देखेंगे। देखिए यहाँ पे क्या किया है, सिंपल सा public static void main लगा करके हमारा आराम से enter the selling price, selling price हम लोग एंटर कर दिए। तो सी पी वन निकाल दिए, सी पी क्या होता है, that is hundred divided by क्या हो जाएगा बच्चों, hundred divided by what, hundred plus ये, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आराम से ये क्वेश्चन निकाल सकते हैं, ठीक। तो जो अभी जस्ट जो मैथमेटिकल जो हमारा एनालिसिस था बच्चों, उसको यूज करके हम लोग यहाँ पे प्रोग्राम लिखे, ठीक है। तो यहाँ पे सी पी वन कैलकुलेट किए, सी पी टू कैलकुलेट किए, टोटल सी पी हमारा हो जाएगा C P one plus C P two. Question में बोल रहा था कि find the total cost price, ये हमारा बोल रहा था ना to find the total cost price, ठीक है। तो बस इसको हम लोग यूज करके यहाँ पे निकालें total cost price equal to total C P, यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट किए थे ना। तो ये पूरा हमारा अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे डेवलप हो चुका है और हम लोग यहाँ पे प्रोग्राम भी लिख चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करें, कंपाइलर के पास जाते हैं बच्चों, कि कंपाइलर हमारा आंसर देता है कि नहीं देता फॉर the given input. हमारा इनपुट यहाँ पे कितना लिए थे बच्चों, हमारा यहाँ पे इनपुट था हमारा कितना चौबीस सौ एज अ सेलिंग प्राइस था, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे कंपाइल करके देखते हैं कि हमारा आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए कंपाइलेशन हमारा स्टार्ट हो गया। अब हम यहाँ पे पूछ रहा आपसे कि enter the selling price, question क्या पूछ रहा है बच्चों आपको, बोल रहा है कि enter the selling price, selling price आपसे पूछ रहा है। तो हम लोग क्या माने थे चौबीस सौ, यहाँ पे क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा that is how much चौबीस सौ। तो एंड चौबीस सौ हम लोग यहाँ पे एंटर करेंगे बच्चों, चौबीस सौ, दिस चौबीस सौ हम लोग एंटर किए, ठीक है। चौबीस सौ हमारा आंसर हो गया। तो this is the selling price of one. अब आपको निकालना है टोटल कॉस्ट प्राइस कितना होगा, देखिए आंसर कितना होगा, अचानक पाँच हज़ार आ गया ना बच्चों, तो दिस द आंसर. तो देख सकते हैं कितने आसानी से हमारा लॉजिक डेवलप हुआ। और यहाँ पर लॉजिक कैसा डेवलप हो रहा है ये डिपेंड कर रहा है आपका मैथमेटिकल एनालिसिस पे। बार बार बता रहा हूँ बच्चों, लॉजिकल जो प्रोग्रामिंग होता है वो डिपेंड करता है आपका अंडरस्टैंडिंग लॉजिकल थिंकिंग पे, ठीक है। तो वंस अगेन बच्चों, अगर बेसिक जो मैथमेटिकल होता है आपका मैथमेटिक्स, बेसिक मैथमेटिक्स, वो आपको करना पड़ेगा एक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग लाने के लिए, ठीक है बच्चों। तो आज का क्लास हमारा इतना ही थी, इतना ही था बच्चों। अगर किसी तरह का डाउट होता बच्चों, यहाँ पे स्टॉप हो गया था हम, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। बाकी आपको पता है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि इसी तरह का वीडियो जो हमारा प्रोग्राम पे जावा पे आ रहा है उसको कंटिन्यू करते हुए आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग धीरे धीरे अच्छा हो जाएगा, ठीक है बच्चों। Thank you and thank you for watching the session, thank you.